और उसको तन्मयता से अपनाना चाहिए, जिससे कि हम अपने जीवन को, अपने जो हमारे भविष्य को हम सुरक्षित कर सकें। क्योंकि हमारे जीवन में बहुत सारी ऐसी आज इतनी ज़्यादा विषय वासनाएं घर कर चुकी हैं कि हम अपने जीवन को जीने का उद्देश्य ही भूल गए हैं, हम अपने जीवन जीने की कला को ही भूल गए हैं।
जी।
तो हमें अपने जीवन जीने की कला को जीने के लिए योग की शरण में आना चाहिए और योग को अपना करके अपने जीवन को ही नहीं वरन अपने परिवार और अपने समाज के जीवन को भी स्वस्थ बनाना चाहिए।
जी।
क्योंकि हमारे जीवन में योग एक योग विधा नहीं, एक विज्ञान भी है और विज्ञान से भी परे इसके अंदर बहुत सारी ऐसी खूबियां हैं जिस जो योग को अपनाकर हम अपने जीवन के उच्च लक्ष्य को भी प्राप्त कर सकते हैं। तो हमें चाहिए कि हम योग की शरण में बहुत जल्द आएं और निरंतर रहें और हमेशा इसको एकाग्रता से करते हुए अपने जीवन को स्वस्थ बनाने का प्रयत्न हमेशा करते रहें।
जी।
ये भारत की वो प्राचीन विधा है जिसकी वजह से भारत को विश्व गुरु कहा जाता है। तो आज पुनः जो योग की जागरूकता है वो भारत में पहले से ही थी, आज और बढ़ गई है। और यदि सरकारी प्रशासन अमला इसको और ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करें तो इसे हमारे पाठ्यक्रम में शामिल शामिल करें और बच्चों को योग की शिक्षा आज अति अनिवार्य है। हमारे बच्चों का भविष्य आज बहुत ज़्यादा अंधकार में होता जा रहा है, जिसमें बच्चे बड़ी भयंकर बीमारियों से घिरते जा रहे हैं। उनका जीवन शैली बहुत ज़्यादा बेकार हो गई है। वो फास्ट फूड पर, जंक फूड पर ज़िंदा रहने की कोशिश कर रहे हैं, मोबाइल के बहुत ज़्यादा एडिक्ट हो गए हैं। तो हमें चाहिए कि हम योग की शरण में आकर के अपने जीवन को आनंद में बनाएं और योग से हम अपने आध्यात्मिक, सामाजिक एवं शारीरिक उन्नति कर सकते हैं।
बिल्कुल पंडित जी, और तस्वीरों के माध्यम से हम देख सकते हैं किस तरीके से योग दिवस के मौके पर संदेश देने की कोशिश की जा रही है। लेकिन जैसा आपने कहा कि योग को लेकर जागरूकता पहले से थी और इन सालों में और भी बढ़ी है, लेकिन अभी भी कुछ लोग हैं जो योग दिवस के प्रति इतने अवेयर नहीं है, योग के प्रति इतने अवेयर नहीं है। उनको लेकर क्या संदेश देना चाहेंगे कि किस तरीके से वो योगा को अपनी जीवन शैली में शामिल करें?
जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात आपने कही, क्योंकि लोग जागरूक नहीं हैं, लोग अपने ही पैर पर जैसे कुल्हाड़ी मारने का कार्य कर रहे हैं। उनके पास सब कुछ होते हुए भी उन चीज़ों को वो देख नहीं पा रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं, सोच नहीं पा रहे हैं।
जी।
तो मैं सबसे प्रार्थना करना चाहूँगा, सबसे पहले उन अभिभावकों से जो अपने बच्चों को लाड़ प्यार तो करते हैं लेकिन उनकी जीवन शैली से, उनके जीवन से खिलवाड़ कर रहे हैं और उनको हमेशा एक बीमारी की तरफ धकेल रहे हैं। तो मैं उन अभिभावकों से प्रार्थना करना चाहूँगा, निवेदन करना चाहूँगा कि वो बच्चों को योग शिक्षा ज़रूर दें और स्वयं भी योग करें और बच्चों के स्वास्थ्य के प्रति सचेत हो जाएं, जिससे कि आप अस्पतालों में मोटा पैसा खर्च करते हैं और बीमारियों के प्रति आप दुख उठाते हैं और अपना समय भी बर्बाद करते हैं। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए सभी अभिभावक और सभी जो भी लोग हैं जो आज आलस में हैं, जो अपने जीवन के साथ खुद खिलवाड़ कर रहे हैं, उनको चाहिए कि वो योग की शरण में आएँ और औरों को भी जागरूक करते हुए योगा को अपनाकर अपने जीवन में आनंद लें और अपनी उम्र को लंबा करें, अपने सौंदर्य को बढ़ाएं और अपने विचारों के सौंदर्य को भी आप आगे बढ़ा सकते हैं, जिससे कि हमारी याददाश्त, हमारा मस्तिष्क, हमारे विचार और हमारे कर्म सदकर्म की तरफ चलते हुए हमारे भारत में संस्कारों का बहुत ज़्यादा जो आज लुप्त होते जा रहे संस्कार हैं उनको हम पुनर्जीवित कर सकें। हमारी भारतीय संस्कृति और संस्कार लेकर के हम जब विश्व में जाएं तो हमारा भारत विश्व गुरु पुनः बने और हमेशा हमेशा के लिए बने।
जी। जी पंडित जी, लोगों के जीवन में बहुत व्यस्तता है, लेकिन अगर हम बात करें समय की तो समय निकाल पाना लोगों के लिए कई बार मुश्किल हो जाता है।
जी।
ऐसे योग बताइए जिसमें समय कम लगता हो और अगर वो रोज योग करेंगे तो किस तरीके से उनको फायदा होगा उस योग से, कुछ समय उनका कम लगे, इस तरीके के योगा बताइए।
देखिए, योगा जो समय का विषय नहीं है, योगा तो आप कभी भी जब भी आपका मन करे तब कर सकते हैं, समय का इसमें कोई विषय नहीं है।
जी।
हम अधिकतर बहुत सारे लोग मैंने देखे हैं कि वो हंसी मजाक में या अपने और ज़्यादा विषयों में अपने समय को खर्च करते हैं, लेकिन योग के प्रति वो कहते हैं कि समय नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है।
जी।
अब देखिए, सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण आज की डेट में जो हम समझते हैं कि अनुलोम विलोम जो प्राणायाम है वो सबके लिए अति उत्तम महत्वपूर्ण है, क्योंकि अनुलोम विलोम प्राणायाम से हमारा वात और पित्त दोनों का संतुलन होता है। और हम कहते हैं कि हमारे शरीर में तीन प्रकार के रोग होते हैं, वात और पित्त कफ, लेकिन कफ कोई रोग नहीं होता। इसलिए आपने जब पूछा है तो मैं आपको बता रहा हूं कि सबसे ज़्यादा हमें अनुलोम विलोम प्रातःकाल में 10 से 15 मिनट ज़रूर करना चाहिए। और आप इसको जैसे ही करेंगे तो आपके शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति होगी, आपकी जो बैड टॉक्सिन्स है वो आपके शरीर से बाहर होंगी और आपको आपका जो ब्लड प्रेशर है वो ठीक रहेगा। आपके हृदय में जो आ, मतलब एक हमारा हृदय जब चलता है तो हमारे हृदय को ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, वो उसकी पूर्ति होती रहेगी और हमेशा हम कई सारी बीमारियों से बचेंगे जब हमारी बैड टॉक्सिन्स हमारे शरीर से बाहर होंगी।